1995 में एक फिल्म रिलीज हुई थी, जिसने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया था और आज तक उस फिल्म के चर्चा है, जिसमें एक नहीं बल्कि bollywood के दो सुपरस्टार्स थे, एक bollywood के किंग खान और दूसरे bollywood के दबंग कहे जाने वाले सलमान खान। शायद आप लोग ने अब तक अंदाजा लगा लिया होगा कि मैं किसकी बात कर रही हूँ। फ्रेंड्स, मैं बात कर रही हूँ 1995 में रिलीज हुई फिल्म karan arjun की, जिसकी सिर्फ स्टोरी ही नहीं बल्कि कैरेक्टर से लेकर डायलॉग तक आज भी लोगों के दिलो दिमाग पर हैं और ये फिल्म आज के टाइम पर भी काफी ही एंटरटेनिंग है। जब ये फिल्म रिलीज हुई थी तब फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर बवाल मचा दिया था। हर तरफ karan arjun की ही चर्चा थी। वहीं सलमान खान और शाहरुख खान स्टारर इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर खूब कमाई भी की थी और सालों तक सुपरहिट फिल्म रही। आज भी सलमान खान और शाहरुख खान के करियर की ये सबसे बेस्ट फिल्म थी। लेकिन क्या आप जानते हैं इस फिल्म के लिए शाहरुख खान और सलमान खान मेकर्स की पहली पसंद नहीं थे, बल्कि कोई और स्टार्स थे जो रियल लाइफ में भी भाई हैं। ये फिल्म पहले उन दोनों स्टार्स को ऑफर हुई थी, लेकिन उन्होंने किसी वजह से इस फिल्म को मना कर दिया था। उसके बाद मेकर सलमान खान और शाहरुख खान के पास फिल्म का ऑफर लेकर गए। रिपोर्ट्स के अनुसार डायरेक्टर राकेश रोशन इस सुपरहिट फिल्म में शाहरुख खान और सलमान खान को नहीं बल्कि sunny deol और bobby deol को लेना चाहते थे, जो रियल लाइफ में भी भाई हैं। राकेश रोशन चाहते थे कि फिल्म में karan arjun दो भाइयों का रोल दो रियल लाइफ भाई ही निभाएं। ऐसे में उन्होंने पहले फिल्म की कहानी sunny deol को सुनाई। sunny deol को कहानी बेहद ही पसंद आई और वो फिल्म को करने के लिए राजी हो गए। जैसे ही राकेश रोशन ने उन्हें बताया कि वो फिल्म में उनके साथ bobby deol को भी लेना चाहते हैं, सो sunny deol ने फिल्म करने से मना कर दिया। दरअसल sunny deol bobby deol के लिए ग्रैंड डेब्यू की योजना में थे। वो चाहते थे कि जब भी bobby deol इंडस्ट्री में कदम रखें तो उनकी एक स्टार टाइप डेब्यू हो। ऐसे में सनी नहीं चाहते थे कि बॉबी उनके साथ फिल्म करे और उनका डेब्यू कमजोर पड़ जाए। वो चाहते थे कि जब सिनेमा हॉल में दर्शक फिल्म देखें तो सभी का फोकस बस बॉबी पर ही हो। यही वो वजह थी कि sunny deol ने फिल्म से दूरी बना ली थी। वहीं जब sunny deol को karan arjun ऑफर हुई तब bobby deol बरसात की शूटिंग कर रहे थे। सनी का पूरा ध्यान बॉबी को एक स्टार की तरह लॉन्च करने पर था। इसी वजह से sunny deol ने karan arjun करने से इनकार कर दिया और इसके बाद फिल्म का ऑफर लेकर राकेश रोशन सलमान खान और शाहरुख खान के पास पहुंचे। उन लोगों से बात करी और उन दोनों ने एक ही बार में फिल्म को हाँ कर दी। फिल्म में इन दोनों के साथ राखी, काजोल, ममता कुलकर्णी और अमरीश पुरी जैसे स्टार भी अहम रोल में थे। तो जहां karan arjun जैसी फिल्म सलमान और शाहरुख खान के करियर की सबसे बेस्ट फिल्म बताई जा रही है और उनकी लाइफ का सबसे बेस्ट डिसीजन बताया जा रहा है, तो वहीं bobby deol और sunny deol के लिए लोग ये कह रहे हैं कि उन लोगों ने ये फिल्म ठुकरा कर बहुत बड़ी गलती करी। हो सकता था कि इस फिल्म से उन दोनों का करियर भी और चमक जाता। इस पूरे मामले पर आपका क्या कहना है मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।